हेलो बच्चो, आज पढ़ेंगे अपन भासा भारती, हिंदी विसिस्ट कक्षा 5 का पाठ आठ चत्रपती सिवाजी, इसका आपन सारांस देखेंगे, ठीक है? यह चित्रकथा का सारांस, प्रस्तुत चित्रकथा चत्रपती सिवाजी, महान राष्ट भक्त एवं बीर युध् जन्म और कर्म का सचित्र बर्णन किया गया है। सिवा जी का जन्म सन 1627 में महाराष्ट में इस्तित सिव नेरी दुर्ग में हुआ था। एतिहासिक कथाएं सुनाई। महान वीरों की कहानियां सुनाकर माता जी जवाई ने सिवा को साहस वीरता और देश प्रेम के गुण कूट-कूट कर भर दिये। कई के ले जीत लिये एक बार सिवा जी के एक सहयोगी आनाजी सौन देव के कल्यान के सुबेदार को पराजित कर उनकी पुत्र बधु को उनके समक्ष प्रस्तुत किया। इस पर सिवा जी ने अपने सहयोगी पर गुशा करते हुए उसे अपनी संस्क्रतियाद दिलाई। सिवा जी ने सुबेदार की पुत्र बधु की तुलना अपनी मा से करते हुए उसे सम्मान कल्यान से बापिस भिजवा दिया। यह घटना सिवा जी के उजवल चरित्र की एक छा की भर थी। सिवा जी के बढ़ते प्रभा को देखकर वीजा पुर्दरवार ने अफजल खा नामक सेना पती को धोके से सिवा जी को मानने के लिए भेजा। किन्तु हुआ ठीक इसका उल्टा सिवा जी ने धूर्द सेना पती की चाल को पहले से भाप अपने हाथ में पहने बगन खे से उसकी छाती चीरदी अफजल खा की सेना के दात खटे करने के बाद सिवा जी मुगल सेना पती साइटसा खां को भी पराजित कर दिया। इससे चल कर मुगल बादसा और अंग जेव ने राजपूत राजा जैसे को सिवा जी पर आक्रमन के लिए भेजा। राजा जैसिंग ने सिवा जी के कई किले छीन लिये। साथ ही संधीक का प्रस्ताव भी रखा जिसे सिवा जी ने परिस्थितिती वस्विकार कर लिया। सिवा जी राजा जैसे पर विश्वास कर आगरा आय किंतू औरंग जेव ने अपमानित कर उनके पुत्र संभा जी के साथ बंदी बना लिया। कूटनीती में दक्ष सिवा जी फलों के टोकुरे में बैटकर अपने पुत्र के साथ छूबंतर हो गए। मुक्त होकर सिवा जी ने धीरे धीरे मुगलों द्वारा छीने गए अपने सभी के लिए बापिस ले लिये। सन 1674 में उनका विधी पूरवग राजजवी शेक हुआ। उन्होंने चत्रपती की उबादी धारण की। उनके गुरू समर्थ रामदास का भी उन्हें पूरा आसिरवाद प्राप्त था। सन 1680 में इस महान योध्धा का निधन हो गया। निमन लिखित सब्दों को के अर्थ पुस्तक में दिये गए सब्दों को से खोज कर लिखिए। इस पाठ आठ सिवाजी ये हैं। सिवाजी का पाठ आठ ही ये है। अब इसका अपन अभ्यास देखते हैं। अभ्यास में ये हैं निमन लिकित सब्दों के अर्थ सब्द को से खोज कर लिखिए। तो ये हैं निमन सब्दों के अर्थ। अधिस्ठात्री याने प्रमुक देवी। पौरान क्याने पुरान संबंधी। इतिहासिक याने इतिहास से संबंधित। प्रोण अवस्था मतलब तीस से लेकर पचास वर्स्तक की आयू। विश्वत मतलब विश्वास के योग्य। परास्त मतलब हराया हुआ। पराजित। प्रभुत्व मतलब अधिकार महत्व मतलब अधिकार महत्व। प्रभुत्व मतलब अधिकार महत्व। कुलंगन मतलब लांगना, नामानना, नियम के बिरुद्ध, कारिकरना, बगावत, याने बिद्रो, स्वक्ष, उज्वल याने स्वक्ष स्वेत, श्रड़यंत्र याने साजिस, छल, मनसबदार मतलब सामन्त, अब इसका अगला प्रश्न है, निमनलिखित में प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सिवा जी ये लिखाए इसमें, ये लिखाए प्रश्नों के उत्तर, किताब में ये दिए, तो ये दिए हैं इसके प्रश्नों के उत्तर, सिवा जी का जन्म कहां कब और कहां हुआ था, सिवा जी का जन्म सन 1627 में महाराष्ट में इस्तित सिवनेरी दुर्ग में हुआ था, सिवा जी को युद्धकला की सिक्षा किसने दी थी, दादा कौन देव ने सिवा जी को युद्ध कला की सिक्षा दी थी फिर है सिवा जी की मा का नाम क्या था सिवा जी की मा का नाम जी जावाई था सिवा जी के किस ने किस युद्ध प्रणाली का उपयोग किया था सिवा जी ने सर प्रतम चापा मार युद्ध प्रणा लिका उपयोग किया था निमलिखित प्रश्णों के उत्तर दीजिये का महान वीरों की कहानिया सुना कर माता ने सिवा जी को किन गुणों को विक्सित किया बचपन में ही महान वीरों की कहानिय सुना कर माता ने सिवाजी में साहस वीरता और देश प्रेम के गुड़ों को विक्सित किया कोड़ाना दुर्ग का नाम सिहंगर क्यों रखा गया कोड़ाना दुर्ग की वजय के लिए हुए दुर्ग में ताना जी माल सुरे बीर गती को प्राप्त हुए सिवाजी ही उन्हें सिंग ताना जी कहा करते थे उन्ही के नाम पर कोड़ाना दुर्ग का नाम सिहंगर रखा गया औरंग जीव औरंग जीव ने पहरे से सिवाजी को कैसे बाहर निकले औरंग जीव के पहरे से सिवाजी कैसे बाहर निकले सिवाजी ने बीमार होने का बहाना किया उन्होंने दान देने के लिए मिठाईया और फल बटवाना आरम कर दिया प्रती दिन मिठाईया और फल के टोकरे को आते जाते देख पहरेदार आसावधान हो गए एक दिन सिवाजी और उसके पुत्र संभाजी चुपचाप टोकरों में बैठ कर चुमंतर हो गए गा इस घटना से सिवाजी के उजवल चरित्र का पता लगता थै एक बार सिवाजी के एक सहयोगी आना जी सौन देव ने कल्याण के सुवेदार को पराजित कर उसकी पुत्र बधु को सिवाजी के समक्ष उपस्थित किया इस पर सिवाजी सौन देव को गुस्सा हुए और सुवेदार की पुत्र बधु की तुलना अपनी मा से करते हुए सम्मान पूर्बक कल्याण घजवा दिया इस घटना को सिवाजी के उजवल चरित्र का पता चल लगता है ठीक है फिर अगला प्रश्ण है सिवाजी के किन किन सैना नायकों को परास्त किया सिवाजी ने अपने जीवन में अनेक युद्ध लड़े और कई सैना नायकों को परास्त किया इन मैंसे प्रमुक हैं अबढ़ खान सायस्ता खान इत्यादी प्रश्ण चोथा है रेक्ति स्थानों की पूर्ति कीजिए शरव प्रथम शिवाजी ने शरव प्रथम खाली स्थान युद्ध प्रनाली का उपयोग किया तो कौनसी प्रणाली का क्या? चापा मार प्रणाली का? सिवाजी की तलवार का नाम खालिस्थान था, सिवाजी की तलवार का नाम भवानी था कोड़ाना दुर्ग की लडाई में वीर गती को प्राप्त हुए? मंदिर में सूबेदार की पुत्र बधू की तुलवार का? सूबेदार पुत्र बधू की तुलना खालिस्थान से की थी, चत्रपती से अपनी मा से की थी, सिवाजी ने सूबेदार की पुत्र बधू की तुलना अपनी मा से की थी, राज अभिशेक के बाद उन्होंने खाली स्थान की उपादी धारण की छत्रपती की प्रस्न पाचवा पाठ के आधार पर सही जोडे बनाई ये स्थंबआ एक का होगा माता जी का नाम जी जाबाई दूसरा गुरू जी थे समर्थ रामदास जी तीसरा है छत्रपती सिवा जी चाथा है पिता जी पिता जी थे साह जी भोसले पाचवा पुत्र पुत्र था सम्बाजी ठीक है निम्न लिखे जाती वाचक सब्दों में से भावाचक संग्या बनाईए जवान का जवानी किसान का किसानी यह लगा के बनाएंगे तो फिर ता लगा के बनाना इधर तो है मानावत का मानावता गुरू का गुरुता भारतिये का भारतियेता नीचे दिये गए मोहावरों में बाके में प्रयोग कीजिए खून खूलना अपनी खड़ी फसल को जानवरों द्वारा नुकसान होता देख रामदीन का खून खूल गया फिर है चूमंतर जाद होना चूमंतर होना का बाकें प्रयोग करेंगे जादू गरने जैसे ही लड़की को बकसे में रखकर उसे पुनाए खोला लड़की चूमंतर हो गई गाल चक के छुटाना रानी लक्ष्मी बाई ने युद्ध में के मैदान में अंग्रेजों के छक्के छोड़ा दिये फिर है घादात कटे होना भारत ने पाकिस्तान के हर मूर्चे पर दात कटे किये निम्नलिकित अनुच्वेद में से उचद वराम चिन्नों का प्रयोग कीजिए सब्द को ब्रह्म कहा गया है सब्दों का अध्यन ब्रह्म की उपासना है सब्दों में बढ़ी सकती है जोडने जोडने में भी सब्दों में बड़ी सकती है जोडने में भी और और तोडने में भी तोडने की भी कृष्ण के सब्दों में अर्जुन और कर्मेवीर और योगानिस्ठ बना दिया और दुरुपती के दो सब्दों से महावारथ थन गया इसमें अब ब्राम जिन्नों का प्रयोग करेंगे इस प्रकार सब्द को ब्रह्म कहा गया है प्रपूर्ण ब्राम सब्दों का अध्यान ब्रह्म की उपासना है प्रपूर्ण ब्राम फिर सब्दों में बड़ी सकती है कॉमा फिर जोडने की भी और तोडने की भी कृष्ण के सब्दों ने अर्चुन को कर्मिबीर और योगानिस्ट बना दिया और दुर्प्ती के दो सब्दों ने से महा भारत ठन गया निम्न वाक्यों में क्रिया सब्द तथा सहाएक क्रियाएं पहचान कर लिखिये सब लोग अपने घरों की सफाई कर रहे थे एकता को आज बाहर जाना है उसे एक कारिक्रम में नाचना है उसने मा से कहा मेरा सब सामान अच्छे से रख देना उत्तर सब लोग अपने घरों की सफाई कर रहे थे क्रिया सब्दे सफाई सहाई क्रिया है कर रहे थे खा एकता को आज बाहर जाना है क्रिया सब्दे जाना सहाई क्रिया है गा उसे एक कारिक्रम में नाचना है क्रिया सब्दे नाचना सहाई क्रिया है उसने मा से कहा मेरा सब सामान अच्छे से रख देना क्रिया सब्द है कहा रख देना निम्न लिखित क्रिया सब्दों में बाग के बनाईए और बाग के को मैं सहायक क्रिया को रिखांकित कीजिए कहा खेलना राम फुटबाल खेल रहा है रहना मैं भोपाल में रहता हूँ हसनम हमें सदेव हसते रहना चाहिए गाना सीमा गाना गाती है उठना भोपाल सुबह विलंब से उठता है ठीक है धन्यवाद दोस्तो